तो वकांडा railway रेसलिंग के फाइनल मैच में एक तरफ है खाकी वर्दी धारण करने वाले, यात्रियों को यात्रा के दौरान धमकाने वाले और फौजियों को लाइव थप्पड़ मारने वाले आर पी एफ वाले, और इनका सीधा मुकाबला है गार्ड को धमकाने वाले, pointsman को पिटवाने वाले और locopilot पर लट चलाने वाले the one and only angry master से।
लेकिन एक सेकंड।
कैसे हुआ चंपा काकी? क्या बताऊं हंसा, यही कि ये सब कैसे हुआ।
तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel sanaki pilot में, जिसमें मैं assistant loco pilot M S Rajput स्वतंत्रता दिवस के इस पावन अवसर पर आज चर्चा करने वाला हूं वकांडा में लड़ी गई कुछ ऐतिहासिक लड़ाइयों का। तो वकांडा का प्रथम युद्ध लड़ा गया था अपने आप को स्टेशन का सम्राट समझने वाले एंग्री मास्टर और train का माई बाप कहलाने वाले गार्ड नाम पर पिस्तौल उठा लेने वाले गार्ड साहब यानी train manager के बीच में। इतिहासकारों के अनुसार इस युद्ध का मुख्य कारण दोनों राजाओं के मध्य मां और बहन की गालियों का आदान प्रदान को माना जाता है।
आप चलिए ड्राइवर साहब, चलें आप।
हाँ पहले आप बात करो।
हाँ बात कर रहा हूँ ना मैं।
इधर आप गाली देना तो तमीज नहीं है बोलने की।
तो बोलिए क्या? नहीं तो आपने माँ की गाली दी मुझे, मैंने आपको गाली नहीं दी एक भी बार।
पहले चले क्या रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग हम तो सब बता रहे रिकॉर्डिंग
हाँ हाँ तो
और यह युद्ध अपनी चरम सीमा पर उस समय पहुंचा जब एंग्री मास्टर ने ब्रेक वान में चढ़कर सफेद हाथी का फोन छीन लिया।
क्या होती
आप रिकॉर्डिंग तो चलेगी, ठीक है।
रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग चलो पहले तभी पहले देखो
हाँ हाथापाई नहीं, हाथापाई नहीं। फोन दी मेरा, फोन दे दीजिए मेरा। आप आप तमीज से बोले ना,
लेकिन locopilot के द्वारा मालगाड़ी को रवाना कर देने के कारण समय सीमा के अभाव को देखते हुए दोनों राजाओं के मध्य समझौता इस बात पर हुआ, एंग्री मास्टर सफेद हाथी का फोन रिटर्न कर देगा और बदले में सफेद हाथी locopilot से कहकर train को रुकवा देगा।
हम बोलेंगे तुम बोला है क्या होशियार बन रहा है तुम,
हाथापाई नहीं। रिकॉर्ड रिकॉर्डिंग चला के रखो तुम। फोन दे दीजिए मेरा, मेरा फोन दे दीजिए, नहीं फोन दे दीजिए।
ज्यादा होशियार बन रहा है तुम। क्या नाम है तुम्हारा?
मैं बता दिया नाम मेरा सुमित कुमार अग्रवाल। फोन दे दो मेरा,
गाड़ी गाड़ी कराओ पहले,
फोन दे दो मेरा। आप
ज्यादा होशियार नहीं करना आई समझ में
आप मेरा फोन दे दीजिए सुमित, दे दीजिए मेरा।
ले चल।
एक पाकिस्तानी महिला इतिहासकार ने इस युद्ध के विषय में अपनी किताब में लिखा,
ये बिक गई है गवर्नमेंट, अब गवर्नमेंट में कुछ नहीं है। ये सारे मिलके हमको पागल बना रहे हैं माँ के बच्चे।
वकांडा का दूसरा युद्ध सन बारह सौ पच्चीस में railway का दारोगा कहलाने वाले सम्राट आर पी एफ चौहान और यात्रियों पर आक्रमण करने वाले अरबी आक्रांता वसूली भाई के मध्य लड़ा गया। इस युद्ध का मुख्य कारण लावारिस चलती train के पैतृक अधिकार को लेकर आपस में हुए मतभेद को माना जाता है।
तुम्हारे बाप की गाड़ी है, तुम्हारे बाप की गाड़ी है।
तुम हाथ उठाओगे? तुम्हारे बाप की गाड़ी बिना टिकट यात्रा कर रहे हो?
हाँ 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 बिल्कुल है, है लाल भड़ा का बदतमीजी बदतमीजी
लाल है तेरे बाप की गाड़ी गई। मारा बाबू हाथ
गंदी बात
करो,
उठाना तो बुकी जा रहा
गंदी बात न करो।
युद्ध में वीडियो बनाने और चलती train से फेंक देने वाले जैसे हथियारों का प्रयोग पहली बार हुआ।
बिना टिकट सब गई बात जेल।
गाड़ी गाड़ी नीचे फेंक दूंगा
फेंक दोगे, वीडियो बनाओ, फेंक देंगे।
इस युद्ध के विषय में सभी इतिहासकारों ने एक ही स्वर में कहा,
मजा आया।
सन तेरह सौ पच्चीस में वकांडा में एंग्री मास्टर के साम्राज्य में गृह युद्ध छिड़ जाता है। स्टेशन का सेनापति कहे जाने वाले pointsman द्वारा कसोल की जड़ी बूटियों का सेवन करके मास्टर के खिलाफ विद्रोह कर दिया जाता है। इस युद्ध में मास्टर ने कूटनीति का प्रयोग किया और सम्राट आर पी एफ चौहान को अपनी ओर मिलाकर विद्रोही सेनापति pointsman को साम्राज्य से बाहर खदेड़ दिया। इस युद्ध के पश्चात प्रसिद्ध इतिहासकार आमिर सिद्दीकी ने मास्टर के विषय में लिखा,
मेरे साथ कुछ भी करने का, मेरा ईगो हर्ट नहीं करने।
अगले सौ सालों तक वकांडा में कोई बड़ा युद्ध तो नहीं हुआ, लेकिन railway के द्वारपाल द्वारा railway प्रांगण में बैठी महिला को गलत तरीके से हाथ लगाने के कारण एक मराठी मानुष के नेतृत्व में जनता ने विद्रोह कर दिया।
मारो, अरे मारो ना, मारो उसको, मारो उसको, मारो, अरे मारो उसको, मारो उसको, मारो उसको, मारो उसको, मारो, मारो।
या घटनानंतर देवसेना ने द्वारपालला चपलानी मारलई आणि मराठी माणूसचा नारा पूर्ण महाराष्ट्र तक गरजला।
अरे ए मारो इसको।
वकांडा का अगला युद्ध सन सत्रह सौ में सेना के जवान और आर पी एफ के मध्य तब हुआ जब सी आर पी एफ का जवान अपनी छुट्टी पूरी करके ड्यूटी पर जा रहा था। हालांकि उनके मध्य में शुरुआती बहस स्टेशन पर पड़े सामान को उठाने को लेकर हुई, लेकिन सेना के जवान पर हाथ उठाने को लेकर प्रसिद्ध इतिहासकार दीपक कलाल ने एक ही बात कही,
शर्म करो, भगवान से डरो, भोसड़ी वालों, भगवान से डरो, कुछ अच्छा करो लाइफ में।
वकांडा का अगला युद्ध सन अठारह सौ में एस एन टी राज्य के राजा जेई और एंग्री मास्टर के मध्य लड़ा गया। इस युद्ध की शुरुआत मास्टर के ऑफिस में पड़े टुच्चे से लैंडलाइन फोन पर अपना वर्चस्व जमाने को लेकर हुई।
I can't give you permission to touch my any phone.
I can
Call. Try, try, try.
Why did you remove?
Try. नहीं आया है साला, अभी मेरे को सिखा रहा ड्यूटी।
साला बोले तो मुंह खोल।
अरे मुंह फोड़ साले, मुंह फोड़ मेरे को।
तू कौन है? तू कौन है मेरे
तुम मुंह
लेकिन मास्टर ने फिर से कूटनीति का प्रयोग करते हुए सम्राट आर पी एफ चौहान को अपनी ओर मिला लिया और एस एन टी के राजा जेई को अपने साम्राज्य से बाहर निकाल दिया।
तू कौन है मेरे को?
अरे मैं बोला ना आर पी एफ को बुला, तुम क्या देख रहे हो? बुलाओ आर पी एफ को। दो मिनट में यहाँ पे ऑफिस है, तुम इसको जरा पकड़िए जरा, इसको कौन है ये, मैं नहीं जानता इसको।
इस युद्ध के पश्चात मास्टर ने अपने केबिन के बाहर इतिहासकार रोकी भाई से स्वर्ण अक्षरों में खुदवाया,
मेरे दोस्ती लायक कोई यार नहीं, मेरे दुश्मनी झेल सके ऐसी तलवार नहीं।
वकांडा की अगली छिटपुट लड़ाई सन उन्नीस सौ में अफगानी आक्रांता वसूली भाई और चश्मे वाली लक्ष्मी बाई के मध्य हुई। सोमरस का सेवन किए होने के कारण वसूली भाई लक्ष्मी बाई की फर्राटेदार इंग्लिश के सामने टिक नहीं सके। बिना टिकट यात्रा करने वाले सभी यात्रियों ने इस युद्ध में लक्ष्मीबाई का साथ दिया और वसूली बाई की कुटाई करने के लिए एक ही स्वर में कहा,
अरे ए मारो इसको।
वकांडा का अंतिम युद्ध सन दो हज़ार तेईस में राजस्थान के झालावाड़ जिले में लड़ा गया। इस युद्ध में पहली बार आक्रामक मास्टर ने शांत स्वभाव के locopilot को अपने आधुनिक हथियार लठ से डराया।
ओए, मारना नहीं है।
ले दे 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 ले दे।
इसी युद्ध में नीली वर्दी वाले locopilot ने मोदी जी के प्रसिद्ध नारे का प्रयोग किया।
घर में घुस के मारे
चलो
मुझे जानता है कौन है बीमारी
वो जैन नाम है, सुन मेरा भाई यहाँ वकील है विजय जैन और विनोद जैन। अभी तेरी
जा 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 मैं गांव का एड्रेस दूंगा तेरे को,
जब तेरा किसी भी गांव का दे दे वहीं मारूंगा तेरे को आके वहीं। अभी रुक तू,
ओए ओए मारना नहीं है।
अभी रुक, तू हाथ हाथ लगा के देख।
इस युद्ध में असिस्टेंट locopilot ने मास्टर और locopilot के मध्य में रेफरी का काम किया। वहीं pointsman ने पूरी घटना का वीडियो बनाकर मास्टर से अपनी पुरानी हार का बदला लिया।
ये ये, ये वीडियो बना रहा तू?
वीडियो नहीं,
वीडियो बनानी पड़ेगी
तो बस यार आज के लिए इतना ही। वीडियो में एक परसेंट भी कुछ अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं भी जा रहा हूँ, मुझे सचिन मीणा से भाभी पटाने की टिप्स लेनी है।
सचिन क्या है सचिन में? लप्पू सा सचिन है, मुंह में से बोलना वहाँ पे आवे ना, बोलता वो है ना, झिंगुर सा लड़का, उससे प्यार करेगी वो है।